उस बैठक में शामिल होने वाले हैं और आगे की रणनीति इस, इस बैठक में तय की जाएगी, क्योंकि राहुल गांधी की सदस्यता समाप्त हो गई है और अब वे उनको दो साल की सजा मिली, हालांकि वे अभी जमानत पर हैं, लेकिन आगे अब क्या रणनीति रहने वाली है, आगे किस प्रकार से चरणबद्ध आंदोलन होने हैं, तो उसको लेकर इस बैठक में रणनीति बनाई जाएगी। क्योंकि आ, हमने देखा कि अभी हाल ही में chhattisgarh में विशाल मशाल रैली भी हुआ था, बड़ी संख्या में यहाँ पर कार्यकर्ता कार्यकर्ताओं ने मशाल रैली निकाला था। तो आगे की अब किस प्रकार की स्ट्रेटजी उस रहने वाली है, आगे की क्या रणनीति बनेगी, इस इस बैठक में ये निकलकर सामने आएगा। इसके अलावा दो हज़ार तेईस में विधानसभा चुनाव है, तो चुनाव को देखते हुए और किन किन चीजों को घोषणा पत्र में शामिल करना है, घोषणा पत्र का प्रारूप कैसा रहने वाला है और आ, उसको लेकर कैसे योजनाओं को क्या है अमल कैसा किया जाए, इसको लेकर भी इस बैठक में चर्चा होगी। इसके अलावा स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ने हाल ही में मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जताई थी, तो जब वे दिल्ली दौरे पर गए हैं तो ये भी उसके कई सियासी मायने निकाले जा रहे हैं कि एक बार फिर से जब जब chhattisgarh में दो हज़ार अठारह में chhattisgarh में कांग्रेस की जब सरकार बनी थी तो तीन मंत्रियों को बुलाया गया था, उसमें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और टी एस सिंहदेव के अलावा ताम्रध्वज साहू थे। तो इन तीनों को लेकर वहां बैठक की गई थी। तो ये तीनों एक बार फिर से दिल्ली दौरे पर हैं, तो इसके भी कई सियासी मायने निकाला जा रहा है कि फिर आखिर क्या सरकार के जो जो मुख्य जो तीन मंत्री हैं, इन तीनों के बीच में क्या चर्चा होने वाली है, किन बातों को लेकर इस बैठक में कुछ निकल कर सामने आ सकता है। तो ऐसी जो कयास भी राजनीतिक कयास भी लगाए जा रहे हैं। तो ये जो राजनीति की खबर है, जो कांग्रेस की जो जो मंत्री और मुख्यमंत्री भूपेश बघेल दौरे पर हैं, तो इसको लेकर ये काफी जो सियासी है, सियासी घमासान आज हमको chhattisgarh में देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा आज एक सुबह एक नोटिफिकेशन आया था कि जो चौदह विधायक भारतीय जनता पार्टी के वे सभी दिल्ली दौरे पर जाने वाले थे, उनकी स्थगन की बात आ गई थी कि पी एम ओ से जो पहले तो उनको समय मिला था, उसके बाद से जो chhattisgarh विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल को फोन आया था कि जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी किन्हीं कारणों से व्यस्त चल रहे हैं, इन वजह से वो भारतीय जनता पार्टी के chhattisgarh के जो चौदह विधायक हैं उनसे मुलाकात नहीं कर सकते हैं। तो ऐसे स्थिति में जो बैठक है वो भी उनकी टल गई थी और जो जो विधायकों का है वो दिल्ली जाने का दौरा भी टल गया था। लेकिन आज दोपहर दो बजे अजय चंद्राकर और शिवरतन शर्मा आज दिल्ली जाने वाले हैं। इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष नेता प्रतिपक्ष जो नारायण चंदेल हैं वे भी सुबह दिल्ली दौरे पर निकल गए हैं और पूर्व मंत्री बृजमोहन अग्रवाल भी दिल्ली दौरे पर हैं। कल उन्होंने कृषि मंत्री जो जो नरेंद्र सिंह तोमर है उनसे भी मुलाकात की है, तो उनसे भी बातचीत हुई है। तो इन तमाम जो अलग अलग पहलू हैं, ये देखा जा रहा है कि दोनों ही पार्टी के बड़े जो लीडर हैं, चाहे भाजपा के पूर्व मंत्रियों की बात हो या chhattisgarh के जो मौजूदा कांग्रेस के जो मंत्री हैं, उन सभी की बात हो, वे सभी दिल्ली दौरे पर।
जी राम। राम, लगातार chhattisgarh में सी एम के चेहरे को लेकर एक जो खबरें सामने आती रही थी और ऐसे में दिल्ली दौरा भी है, कांग्रेस के तमाम दिग्गज भी इस दौरे में शामिल हैं। क्या सी एम के चेहरे को लेकर भी इस दौरे में कुछ खास फैसले निकलकर सामने आ सकते हैं, क्या कुछ कहेंगे?
जी बिल्कुल, देखिए जब दो हज़ार अठारह का चुनाव chhattisgarh में कांग्रेस ने पूर्ण बहुमत से अपनी जीत दर्ज की थी तो सी एम के चेहरे के लिए तीन कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं उनको बुलाया गया था। उसमें से तत्कालीन समय के जो कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष थे भूपेश बघेल, उनको बुलाया गया था, जिन्होंने जिनके जो नेतृत्व में chhattisgarh में जो घोषणा पत्र तैयार किया गया था और नेता प्रतिपक्ष तत्कालीन समय के जो थे टी एस सिंहदेव, उनको बुलाया गया था। और उसके बाद जो कांग्रेस के जो वरिष्ठ विधायक जो थे ताम्रध्वज साहू, उनको भी इन तीनों को सी एम के चेहरे के लिए बुलाया गया था। तो वहां पर एक आपसी आला कमान से उनकी बातचीत चली थी कि किस आधार पर सी एम के चेहरे उस पर तय होंगे। तो इसको लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को उस समय मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया था। तो अब कहीं ना कहीं एक बात काफी लंबे समय से chhattisgarh में चल रही थी कि ढाई ढाई साल का जो फार्मूला है वो कांग्रेस ने लाया है कि ढाई साल के के समय में ढाई साल तक भूपेश बघेल मुख्यमंत्री रहेंगे, उसके बाद जो आ, मंत्री टी एस सिंहदेव है उनको मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी दे दी जाएगी। ऐसा ही जो सियासी हलचल chhattisgarh में चल रही थी कि ढाई ढाई साल का जो फार्मूला का जो यहाँ पर जिस प्रकार से जो चल रहा था chhattisgarh में, काफी वो जो सियासी हलचल और सियासी घमासान भी इस मुद्दे को लेकर chhattisgarh में मचा हुआ था। तो उसको लेकर कई बार उसके बाद स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ने अपनी कई बार इच्छा भी जताई थी कि अगर मेरे को अगर आला कमान से जिम्मेदारी मिलती है मुख्यमंत्री पद की तो वे मुख्यमंत्री पद की जिम्मेदारी निभाने के लिए तैयार हैं। और उन्होंने हाल ही में एक बयान भी जारी किया था कि वे मुख्यमंत्री बनने की वो इच्छा भी उन्होंने जाहिर की थी। तो इसको लेकर एक जो सियासी राजनीतिक गलियारी है उसमें जो जो चर्चा के विषय बना हुआ है कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के अलावा स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव और जो वरिष्ठ जो मंत्री हैं ताम्रध्वज साहू, तीनों दिल्ली दौरे पर हैं और आला कमान से जब ये ए आई सी सी के बैठक में मुलाकात करेंगे तो निश्चित तौर पर जो सी एम के चेहरे chhattisgarh में होंगे, किस वजह से किनको सामने लेकर के चुनाव लड़ा जाएगा, इस पर भी चर्चा होने वाली है। और कहीं ना कहीं ये भी देखा जा रहा है कि अगर स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव अगर पार्टी से अगर अलग होते हैं या फिर पार्टी में जिस प्रकार से उनकी सक्रियता है, अगर सक्रियता कम होती है तो निश्चित तौर पर आने वाले जो विधानसभा चुनाव दो हज़ार तेईस में होना है इसमें कांग्रेस को काफी नुकसान होगा। तो इसको लेकर भी ए आई सी सी के आला जो जो नेता हैं, जो आला जो वरिष्ठ जो लीडर हैं, उन सब के साथ में जब बैठक होगी तो सी एम के चेहरे को लेकर भी जरूर चर्चा होगी।
राम, वही देखा जा रहा है कि कोरोना लगातार अपना पैर पसारता जा रहा है, कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं। रायपुर की बात करें और chhattisgarh की अगर बात करें तो किस तरह की स्थिति बनी हुई है, स्वास्थ्य विभाग की किस तरह की तैयारियां हैं कोरोना को लेकर?
जी देखिए, chhattisgarh ही नहीं, chhattisgarh से लगे मध्य प्रदेश, इन दोनों राज्यों में कोरोना का कहर लगातार बढ़ता जा रहा है। लगातार जिस प्रकार से जो आंकड़े जो सामने आ रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग के जो जारी अगर आंकड़े की बात की जाए तो चौदह पंद्रह के अलावा अठारह अगर पॉजिटिव मरीज लगातार सामने आ रहे हैं। इसके अलावा हमने भी देखा कि बिलासपुर में एक ग्रामीण की मौत भी कोरोना संक्रमण से हो गई है। तो कोरोना का संक्रमण या कोरोना का आतंक एक बार फिर से chhattisgarh में बना हुआ है और ये स्वास्थ्य विभाग भी इसको लेकर मुस्तैद है और कहीं ना कहीं जो स्वास्थ्य विभाग की जो तैयारी है वे अपने स्तर पर हो गई है। बिलासपुर की अगर बात की जाए तो बिलासपुर में भी स्वास्थ्य विभाग की मुस्तैदी बनी हुई है। उसके अलावा प्रदेश में, पूरे chhattisgarh में स्वास्थ्य विभाग की तैयारी लगभग वो भी पूरी कर ली है, क्योंकि ये अभी कह, कह अभी स्वास्थ्य विभाग बिल्कुल ऐसा नहीं चाह रहा है कि प्रथम वे और सेकंड जो वे आया था, तो इन दोनों को लेकर जिस प्रकार से chhattisgarh प्रदेश में जो हालात बने थे, ऐसे हालात पुनर् पुनः ना बने, इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग ने लगातार जो अपनी तैयारी है वो पूरी करी, चाहे ऑक्सीजन की व्यवस्था की बात हो या वेंटिलेटर की बात हो या उन तमाम अस्पतालों की बात हो जहां पर कोरोना मरीजों का इलाज होता है। तो इस स्थिति में उन अस्पतालों को भी निर्देशित कर दिया गया है कि अपनी तैयारी सुनिश्चित करके रखा जाए। तो ऐसे इसको लेकर कोरोना को लेकर एक बार फिर से स्वास्थ्य विभाग भी मुस्तैद है और कहीं ना कहीं जो आम जो लोग हैं, जो आम जो जो लोग हैं उनको भी सावधानी बरतने की आवश्यकता है, क्योंकि कोरोना का जो संक्रमण है वो आम लोगों से ही फैलता है। तो उसको लेकर जो दो गज दूरी, मास्क जरूरी और सैनिटाइजर, इन तीनों का जो जिस प्रकार से हमने कोरोना के बीते दौर में देखा कि इन तीनों को किस प्रकार से प्राथमिकता दी गई थी।
जी राम, वही अपराध जगत की अगर बात करें तो क्या कुछ खबरें हैं जो सुर्खियों पर बने रह सकती हैं?
जी बिल्कुल, देखिए कल रायपुर आई जी अजय अजय यादव ने छत्तीस जो रायपुर जिले के राजपत्रित अधिकारी हैं, उसके अलावा जो थाना प्रभारी हैं, उनकी एक बड़ी बैठक उनके द्वारा कल राजधानी रायपुर के सिविल लाइन स्थित सी फोर भवन में ली गई थी। उसमें सख्त निर्देश दिया गया है कि एफ I R करने में किसी भी प्रकार की लेट लतीफी और कोताही नहीं बरती जाएगी। ऐसा सख्त आदेश रायपुर आई जी अजय यादव ने थाना प्रभारियों को दिया है। अगर तत्काल एफ I R दर्ज नहीं होती है तब की स्थिति में जो अधिकारी हैं उन पर।
चलिए, तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया। ये तो हो गए राजधानी रायपुर की तमाम खबरें। बात करें स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव को हाईकोर्ट ने नोटिस जारी किया है। नोटिस इसलिए क्योंकि अंबिकापुर के तरुण नीर समिति ने तालाब पाटकर जमीन बेचने का आरोप लगाया है और साथ ही मंत्री टी एस सिंहदेव को ग्यारह अप्रैल तक जवाब प्रस्तुत करने के निर्देश भी हाईकोर्ट ने दिए हैं। वहीं बात करें chhattisgarh से कांग्रेस और बी जे पी के तमाम दिग्गज दिल्ली पहुंचे हुए हैं। तमाम चीजों पर चर्चा की जा सकती है। साथ ही आने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर भी प्रमुख नेता और पार्टी से भी बात हो सकती है। साथ ही कोरोना के हालात पर भी हमारे reporter ने तमाम जानकारी दी और बताया कि किस तरह के हालात chhattisgarh में कोरोना को लेकर बनी हुई।